सबसे पहले मेरी तरफ़ से आपको गुड मॉर्निंग। रात को मैं यहीं पे सोया था, ढाबे पे मैंने अपनी गाड़ी खड़ी कर दी क्योंकि मुझे जाना था लोडिंग पॉइंट पे, बट रात को ट्रांसपोर्टर ने बोला आप इधर ही रुको और सुबह के टाइम अच्छे से आना। बस 10-15 किलोमीटर यहाँ से आगे जाना है जहाँ पे हमारी गाड़ी लोड हो गया। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ब्रेकफास्ट करते हैं। अभी मुंह वगैरह हम धो के आ गए, अभी बस ब्रेकफास्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। परोठे का ऑर्डर दिया था हमने, फाइनली वो भी आ गया क्योंकि यार भूख लग जाती है। फिर मैंने सोचा था चाय पीने का, बट चाय जब पीते हैं ना फिर भूख लग जाती है, इसलिए आलू पराठा बेस्ट रहता है। तो बारह एक बजे तक भूख नहीं लग जाती है, आप ऐसा समझो। तो चलो जी फ़िलहाल हम जल्दी से जल्दी ब्रेकफास्ट करते हैं और निकलते हैं। बट मुझे लग रहा है इसमें मिर्ची बहुत ज़्यादा थी यार, मतलब इतना तीखा था ना आप सोच भी नहीं सकते हो। अब मैंने एक सिटिंग भी ले लिया, ढाबे वाले को पता नहीं क्या हो गया यार, इतनी मिर्ची उसने डाले थे ना, मेरा तो मुंह ही जल गया यार, इतनी मिर्ची थी इसमें। तो चलो क्या करें, कोई नहीं, होता रहता है, कभी कभी तेज़ भी खाना पड़ता है। चलो बस अब निकलते हैं, अपना शहनशाह स्टार्ट करते हैं और बढ़ते हैं अपने लोडिंग पॉइंट की तरफ। अभी मैंने अपनी गाड़ी स्टार्ट कर दी तो अब बस निकल जाएंगे यहाँ से। आप ऐसा समझो 10 से 15 किलोमीटर मुझे आगे जाना है जहाँ पे मेरी गाड़ी का लोड होगा। तो आज का लोड जो है वो मुझे पंजाब लेके जाना है। गाड़ी में लोड होने जा रहा है गधा चारा, जो कि आगे ही लोड होगा। अभी 15 किलोमीटर आगे चलना है, वहीं पे अपनी गाड़ी की लोडिंग पॉइंट होगा। तो वो फ़ोन पे फ़ोन कर रहा है, बोल रहा है आप जल्दी से जल्दी कांटे पे पहुंच जाओ, वहाँ पे अपनी गाड़ी का कांटा करो, उसके बाद ही आना सीधा। तो सबसे पहले हम अपनी गाड़ी को कांटा करते हैं क्योंकि कांटे के बगैर इनको वज़न पता नहीं चल जाता है गाड़ी में कितना वज़न हुआ है, इसलिए कांटा करना ज़रूरी होता है, खाली गाड़ी का भी लोड गाड़ी का भी। तो चलो जी फ़िलहाल मैं उतर गया, हम देखते हैं कांटे पे अपनी गाड़ी को खाली वज़न कितना है। अपनी गाड़ी का वज़न वगैरह हो गया, ये आप देख सकते हो कितना वज़न है मेरी गाड़ी का खाली। तो अब बस चलते हैं लोडिंग पॉइंट पे जहाँ पे अपनी गाड़ी का लोड होगा। तो फाइनली हम पहुँच गए अपने लोडिंग पॉइंट पे, यहीं पे अपनी गाड़ी का लोड होगा। हमने अपना डाला वगैरह फाटा जो भी है सारा काम क्लियर करके रखा है। तो अब बस लोडिंग थोड़ी देर में स्टार्ट हो जाएगी। बट क्या ही बोलो यार, आज ना मेरे पैर में, मेरे टांग में फिर से दर्द हो गया। क्या करे यार, मतलब पिछले एक महीने में घर में बैठा था, उधर दर्द नहीं हो रहा था, आज फिर से हो गया। तो अब मैं सोच रहा हूँ जब तक ये गाड़ी लोड कर लेंगे तब तक मैं जाऊँगा डॉक्टर के पास। और अभी यहाँ पे दानिश भाई सब्ज़ी बना रहा है, चावल तो ऑलरेडी बना है, अब बस खाना जैसे ही खाएंगे उसके बाद ही यहाँ पे नज़दीक मेडिकल शॉप है, वहाँ पे चलते हैं, वहाँ पे थोड़ा मेडिसिन लेके आते हैं क्योंकि यार क्या ही बोलो, बहुत तंग आ गया, कुछ मतलब समझ ही नहीं आ रहा है क्या करूँ, टांग में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। अब यहाँ पे ये हॉस्पिटल है शायद, क्या पता नहीं क्या चीज़ है। तो इन लोगों ने बोला यहाँ पे आपको इलाज हो जाएगा, अगर थोड़ा इंजेक्शन ही फ़िलहाल लगवा लेगा तो उससे आपको अच्छा रिलीफ मिल जाएगा। तो अभी मैं अंदर आ गया, डॉक्टर से बात हो गई, उसने भी बोला आप इंजेक्शन ही लगाओ, बट यहाँ पे पूरा लेटना पड़ता है तब जाके ये इंजेक्शन मारते हैं।
अब बस दुआ।
ऐसा करो भाई को जल्दी से जल्दी ये टांग जो है ठीक हो जाएगा, जो कि डिस्क प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा। तो फाइनली हम पहुंच गए अपनी गाड़ी में, अभी खाना खाना हमने स्टार्ट कर दिया। अभी देखो खाना खा रहे हैं यार, आज हमारी गाड़ी में सब्जी बनी थी, मटर और टमाटर और सलाद वगैरह, गाजर भी आपको नजर आ रहा है। तो फिलहाल खाना खाते हैं, खाना खा के थोड़ी देर रेस्ट करते।
अपनी गाड़ी की लोडिंग कंप्लीट हो गई। अभी आप देख सकते हो दो बोरी ऊपर हाइट हो गया। ज़्यादा मैंने इनको नहीं बोला क्योंकि ऑलरेडी मेरी गाड़ी 19 टन वज़न पास करती है। मैंने उनको बोला मुझे 18 ही लेना है, ज़्यादा हाइट भी नहीं होना चाहिए। अब बस जल्दी से जल्दी इसको हल्का सा रस्सा मार के कांटे पे चलते हैं, वहाँ पे वज़न चेक करते हैं और उसके बाद वहीं पे इसका त्रिपाला वगैरह जो भी काम है वहीं पे डालते हैं। तो चलो फ़िलहाल हम रस्सा मारते हैं और डाला वगैरह बंद करते चलते हैं कांटे पे।
अपना डाला फटा वगैरह।
ठीक है, सब कुछ हमने कंप्लीट कर दिया। तो अब बस चलते हैं फ़िलहाल कांटे की तरफ, वहाँ पे अपनी गाड़ी का वज़न चेक करते हैं और उसके बाद ही निकलते हैं अपने नए सफ़र की तरफ। फ़िलहाल आज का माल जो है ये पंजाब जगराओं लुधियाना में छोड़ना है, वहीं पे अनलोडिंग पॉइंट है। तो अभी हम कांटे पे पहुंच गए, यहाँ पे अपनी गाड़ी का वज़न बराबर होगा, उसके बाद ही त्रिपाल डालते हैं अच्छे से और निकलते हैं एक नए सफ़र के लिए। सो फाइनली गाइस अभी हमने अपना काम स्टार्ट कर दिया त्रिपाल मारना। ओके, अब बस इस प्यारे से व्लॉग को भी यहीं पे एंड करते हैं। होप आप सबको किसी भी रीज़न से पसंद आया होगा। सो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट में, तब तक के लिए सबको अल्लाह हाफिज़, bye bye, take care, now family, bye bye.